नमस्कार, आप देख रहे हैं Star City News. मैं इस वक्त मौजूद हूं मटियाला विधानसभा में। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कांग्रेस से Satya Parkash Sharma, जिसे आज हम मिलने आए हैं इनके निवास पे। इनसे सीधी बात करेंगे। सर, मेरा आपसे पहला सवाल है, आपसे पहला इंट्रोडक्शन कि आपका जो राजनीतिक सफ़र जैसे कांग्रेस पार्टी में जुड़ा हुआ लगभग कितने वर्ष हो गए आपको आज?
मैं सन अस्सी में मेरा पहला वोट डला था। मैं उसी टाइम से सज्जन कुमार जी के इलेक्शन से ही सक्रिय रहा हूँ और आज तक कांग्रेस में ही हूँ।
जी।
हमेशा निष्ठा से, सच्चाई से, मेहनत से हमने अब कांग्रेस के लिए काम किया है और जब तक जिएंगे जब तक कांग्रेस का ही काम करेंगे।
ओके। सर, पार्टी के आप किस किस पद पे रह चुके हैं?
देखिए, मैं गवर्नमेंट सर्वेंट था, एमसीडी में मैं जॉब करता था, इसलिए मैंने पार्टी का पद तो लिया नहीं था उस टाइम में, क्योंकि गवर्नमेंट सर्वेंट पद नहीं ले सकते।
ओके सर। जी।
लेकिन हर पद के लिए मुझे नियुक्त किया गया था।
ओके।
तो मैंने सिर्फ यही रिक्वेस्ट की थी, भाई अब मैं इक्कीस में रिटायर हो चुका हूँ, तो अब पार्टी मुझे डेलीगेट बनाने जा रही है, तो मैं भाई सुमेश शौकीन जी हमारे पूर्व विधायक हैं,
जी। जी सर। हम्म हम्म।
मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ और उनके साथ भी मैं बीस साल से उनके साथ भी हूँ, आज भी हम दोनों साथ में हैं।
जी। जी।
हालांकि उम्र में मुझसे बहुत छोटे हैं, उन उनसे पर मतलब पारिवारिक संबंध भी रहे हैं उनके ताऊ जी और हमने एक सर्विस की है इकट्ठी। तो कुल मिला के ये है कि हम समर्पित हैं कांग्रेस को।
सर, कांग्रेस का शासनकाल और आज का शासनकाल में बात कर लेते हैं कि आज की जो सरकारें हैं, केंद्र में भाजपा है और दिल्ली में केजरीवाल जी हैं, क्या डिफरेंट देखते हैं पहले की सरकारों में और आज की सरकारों में?
जी जी जी। देखिए, दिल्ली के अंदर पंद्रह साल हमारी कांग्रेस की सरकार थी और हमारी स्वर्गीय श्रीमती शीला दीक्षित जी हमारी मुख्यमंत्री रही हैं।
हाँ जी सर।
जो विकास, जो कार्य उन्होंने किए हैं दिल्ली के अंदर, उनके जाने के बाद आज केजरीवाल जी आपकी सरकार रिपेयर तक नहीं करवा पाई है उनके किए कामों को।
सर, वो वादे तो बहुत करते हैं, हमने पानी पे बिजली पे काम किया।
कु-, कुछ काम नहीं हुआ है। आप पब्लिक के बीच में जाके देखें, अब पंद्रह साल और ये दस आठ साल सात साल जो इनके हैं, आप इनकी तुलना करें तो दिल्ली को जैसे दस साल पंद्रह साल आगे बढ़ाया था श्रीमती शीला दीक्षित जी ने, आज इतने ही पीछे इन्होंने दिल्ली को धकेल दिया।
जी। सर, वो बात करते हैं कि हमने शिक्षा पे रोल मॉडल हमने बदलाव किया, इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी बदलाव हुआ।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, जितने स्कूल, जितने विद्यालय, विश्वविद्यालय जो हमारे जितनी यूनिवर्सिटी हैं, सब ये कांग्रेस के शासन में बनी है।
ठीक है।
एक कमरे की मरम्मत कराने से, दो कमरे की छत ठीक करवाने से ये इसको कोई नहीं मानता है। कोई भी नया नया इन्होंने काम किया हो, कोई नया स्कूल बनाया हो, कोई नई यूनिवर्सिटी दी हो, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब कहने की और करने में और कहने में बहुत फ़र्क है।
सर मगर आज कांग्रेस का जो पूरे देश में डाउनफॉल पे आज, क्या क्या वजह मानते हैं, क्या कारण रहा?
देख देखिए, सबसे बड़ा तो आप फील ना करें, हमारा मीडिया है। मीडिया डर से लगा लो चाहे कुछ भी। आज आपने याद होगा सेंटर में आप देख लीजिए, जो मोदी जी करते हैं, जो अमित शाह जी करते हैं, वही होता है, बाकी कोई भाजपा है ही नहीं।
हम्म।
इन दो बंदों से भाजपा है।
जी।
अब सरकार का पूरा दबाव मीडिया पे है। मीडिया पे रोज़ आपने कांग्रेस के शासनकाल में भी देखा हो कितना, लेकिन जब तक मीडिया सही तस्वीर सामने नहीं पेश करेगा तब तक कोई भी पार्टी हो, इनकी पहले देखते हैं ना आप, दो सीटें रहती थी कुल, लेकिन मीडिया ने कभी इनका दुष्प्रचार नहीं किया था।
जी सर। जी।
आज बढ़ चढ़ के जो हिस्सा ये ले रहे हैं, इनके चार पांच रईस हैं, अंबानी, अडानी, अब इनके ये सारा खर्चा मीडिया का उठा रहे हैं, तो अब वो तो भाई उन्हीं के गीत गाएंगे।
हम्म। जी।
मीडिया अगर अपनी छवि ठीक से प्रस्तुत करे तो मैं दावा करता हूँ कि अगले पाँच साल में कांग्रेस की सरकार दोबारा बनेगी।
सर देश में जो अपराध बढ़ रहे हैं, उदयपुर, अमरावती जैसी घटनाएं हो रही सर, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, सरकार जहाँ जहाँ भी बीजेपी की सरकार है, आप देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में देख लीजिए, योगी जी कहते हैं हमने तो उत्तर प्रदेश बदल दिया है, ऐसा कुछ नहीं है। हम खूब घूम के आए हैं, गरीब आदमी और नीचे गया है। लोगों का यहाँ तक है कि खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं है कि हम भाई सुबह हमने कर लिया तो शाम को क्या खाएंगे।
जी सर।
ऐसी हालत यूपी के अंदर है। और आज कोई अगर आवाज़ उठाता है तो वहाँ बुलडोज़र चला देते हैं। ये किसी को किसी का मकान तोड़ना, किसी की प्रॉपर्टी को हथियाना।
जी।
अरे आप अपराध को कब्जे में करो ताकि अपराधी पकड़े जाएं और उनको सलाखों के पीछे भेजो, अपने आप कम होंगे।
बिल्कुल सर। जी।
किसी के मकान को हथियाना, किसी के प्रॉपर्टी को तोड़ना, ये सब इन्हीं से हमने कभी नहीं देखा। मैंने अपनी चालीस साल की राजनीति में ऐसी सरकारें कभी नहीं देखी।
जी।
महंगाई के बारे में देख लीजिए आप, आप बेरोज़गारी के बारे में देख लीजिए।
जी सर।
जवान जवान लड़के हैं हमारे गांव में ही ऐसे दिखा दे, पढ़े लिखे बी टेक एम टेक करे घूम रहे, लेकिन नहीं है नौकरी, कुछ भी नहीं है।
रोजगार नहीं है आज के समय।
और इसमें लॉकडाउन में तो आपने देखा होगा कितनी बेरोजगारी हुई है, लोगों के धंधे।
बिल्कुल सर।
हमारे गांव में बड़ी अच्छी फैक्ट्रियां चलती थी, यहाँ लोग बड़े खुशहाल थे, लेकिन एमसीडी में भी ये पंद्रह साल बीजेपी की सरकार रही, ये न बता गई कि नॉर्थ में कर्मचारी को देने के लिए आज भी सैलरी नहीं है।
जी सर। तनख्वाह हम्म।
छः छः महीने साल साल हो गया। आप हिसाब लगाइए कि किसी घर में एक महीने भी कोई आमदनी रुक जाती तो वो कैसे काम चलाएगा।
बिल्कुल।
तो सर कुछ कुल मिला के जब से बीजेपी सरकार दिल्ली में या सेंटर में या स्टेट में जब से आई है, हिंदू मुसलमान छोटा बड़ा जात बिरादरी धर्म कर्म और कुछ नहीं है।
हाँ जी। जी।
आगे आगे आप देखोगे अगर पब्लिक नहीं जागी तो आगे आगे देश का विनाश होना तय है।
अच्छा, आप जैसे सर लोगों से जुड़े हैं तो लोगों की जो भी समस्या होती है, क्या आप क्या आपकी एक्टिविटी चल रही है लोकल?
देखिए, चाहे हमारा विधायक हो या हमारा एमपी हो या कोई दूसरी पार्टी का हो, हमारे पास जो भी काम के लिए आया है हमने कभी खाली नहीं जाने दिया। हमने जी तोड़ प्रयास किए हैं कि हम क्षेत्र का काम करें।
बिल्कुल।
कई बार हम अपने विधायक जी की मदद लेते हैं, कई बार हम अपने एमपी की भी मदद लेते हैं, भाई ये काम करवाना है,
हाँ जी सर।
वो काम होते हैं। हमने हम निष्पक्ष सेवा करते हैं। हमने कभी मैं मैं ठोक सीना ठोक के कहता हूँ, अगर मेरे क्षेत्र में या मेरे पार्टी में कोई एक भी नेता या जनता का एक भी आदमी ये कहे कि हमने किसी से पाँच पैसे भी लिए हैं और काम नहीं किया, तो ऐसा नहीं है।
जी।
हमने तन मन धन से काम किया है, जी जान से सेवा की है और करते रहेंगे।
ठीक है सर। और एक छोटा सा कोई संदेश देना चाहेंगे आप सत्य जी?
जी देखिए, हम तो ये कहते हैं कि भाई पब्लिक को दिमाग लगाना चाहिए, भाई देश कहाँ था और कहाँ पहुँच गया।
बिल्कुल बिल्कुल।
झूठे जुमलों में नहीं फंसना। हमने विदेश में पहचान बना ली, हमने वहाँ आज श्रीलंका में देख लीजिए आप क्या क्या हालात हैं।
बिल्कुल सर।
ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ घूमने का बहाना चाहिए इनको। प्रधानमंत्री जी साल में दस महीने बाहर ही रहते हैं, आज वहाँ चले गए कल वहाँ चले, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म,
देश तभी आगे बढ़ेगा जब देश के हित में सोचा जाएगा। जब तक ये अपने हित में, इनको सिर्फ कुर्सी की भूख है, सत्ता की भूख है।
हाँ जी।
हाँ, इससे टीवी पे बैठ के संबित पात्रा जैसे ये ऐसे ऐसे लोग इतनी झूठे बोलते हैं और हमारा बैठे बैठे सुनते सुनते हमारा खून खोलता है कि यार इतनी झूठ, थोड़ी बहुत तो आदमी बोलता है, लेकिन इनके तो प्रवक्ता बैठ के इतनी झूठ बोलते हैं कि हर एक आदमी पहचान गया अब इनको कि ये इतने झूठ और जुमले जो चला रहे हैं, ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलने वाले हैं।
जी सर।
आखिर में हमें पूरा विश्वास है राहुल गांधी जी के नेतृत्व में और कांग्रेस मजबूत होकर आएगी और आगे भविष्य में अच्छा ही होगा।
ठीक है सर, धन्यवाद सर।
Thank you.
तो ये हमारी सीधी बात Satya Parkash Sharma ji से, स्टार सिटी के साथ मैं Jitender Gupta.